हाई गैस कैसे वाप सभाई होप आप लोग सब ठीक हो जहाँ पर भी हो और अगर मुझे फर्स टाइम देख रहे तो मैं हूँ प्रतीबा और स्वागत है अपना मेरे चानल को जह हम बात करते मेकप सिंगर काशन के बारे में एब्री टुज़े एंड साटेड़ आज हम लोग इसलिए मैं कोई टोनर असच नहीं हूस कर भी हाइड रेटिंग मिस्ट होते है गाई वह आप लोग एज़े टोनर यूस कर सकते है जिनकी भी स्किंट ड्राय है कॉम्बिनेशन है वह लोग यह यह मिस्ट ही उसकर सकते हो जिनकी इसकिन ओई है उन लोगों को कंपलसरी टोन ही यूज करना है तो प्रोज़ेओ का skin for oily toner आता है आप वो इenario सकते हो तो कितों लगाने के बाद अपो इसको ड्राइऑ होने तक 12 मिनिट का का टाइम देना है उसके बाद हो नेक्स तेप पर जाना है तो गईस अभी टोनर लगाने के बाद जो next step वह रइजर लगाना तो CTM तो मॉश्टराइजर के लिए मैं यूज करिए प्रोइफेक्स कॉस्मेटिक्स का मॉश्टर रीटेन मॉश्टराइजर तो बहुत अच्छा मॉश्टराइजर है मैंने यह मॉश्टर लगा दोगे चाल डाउट्स डालके तो नहीं चलेगा अब क्यास मॉइस्ट्राइजर लगाने के बाद मैं जो नेक्स स्टेप कर रही हूँ वो लगा रही हूँ यह बॉबी ब्राउन का फेस बेस तो यह आज प्राइमर भी काम करेगा और क्योंकि मेरी स्किन बहुत ड्राइ है तो यह और एक लेयर मॉइस्ट्र आड़ करेगा मेरी स्किन में बॉबी ब्राउन का मैंने फेस बेस लगा लिया है उसके बाद मैं भी प्राइमर लगाऊंगी यह प्रो इफेक्स कॉस्मेटिक्स का लस्टर लेस प्राइमर है जो बहुत ही अमेजिंग काम करता है यह जेल प्राइमर है गाइस तो यह हर एक स्किन टाइप पे चलता है बहुत एफॉर्डेबल भी है उसको बहुत अच्छा एक ग्रिप प्रोइड करेगा जिससे आपका मेकप बिल्कुल भी पुरे दिन तक बहुत ही अच्छा रहेगा और स्वेट प्रूफ और ओइल प्रूफ हो जाएगा आपका मेकप तो आपको बस यह वाला एक प्राइमर यूज करना है अभी हम लोग करेक्शन करेंगे तो जो भी फ्लॉज है आपके फेस पर आपको अब्सर्ब करना है आपके क्लाइन के फेस पर और फिर आपको सिलम अब्सर्कर प्राइमर जैंज होंरे पंश्रेट इर भी हम्एशा एलो को मिक्स करकर के लगाती हूँ है तो मैं एलेगल की लिक्विड कारेक्टर ज्यूज क्लрेंज और दोनों कुए मिक्स करूंगी और अपनी डाक सकना है जहापी फिक्मेंटिशन है जहापर उपर से भी यलो लगाओगे तो भी चलेगा या तो फिर आप लोग ऐसे मिक्स करके लगाओगे तो भी चलेगा कि अब आपको सेट करना है वह बार लगाने के बाद तो यह क्योंकि liquid है आपने देखा यह कैसे वहाँ पे ही पकड रहा है देखो उदर ही ऐसे चिपक रहा है बिल्कुल भी आपको ऐसे move नहीं हो रहा है तो वो आपको देखना है हिलना नहीं चाहिए जगे से जब यह आप blend कर रहे हो वही पे set होना चाहिए आपका correct है तो यह अभी correct हो गया है इसके बाद हम लोग क्या करेंगे spray से उसको थोड़ा fix कर देंगा अब तक यह dry हो रहा है अभी तब तक हम लोग अपना foundation देखेंगे क्या लगाना है तो foundation के लिए मैं यूज कर रहे हूँ यह estee lauder का foundation in shade 3w2 cash mac का nc30 तो मैं बस इतना सा यह वाला ले रही हूँ और यह 3w2 cash तो यह अभी दोनों में mix कर रहे हूँ आपके पास ऐसा प्लेट है तो आप लोग ऐसे देखके भी ऐसे पता कर सकते हो कि हाँ यह एकदम match हो रहा है क्योंकि मेरी skin वहाँ से दिख रही है मझे नीचे से तो यह foundation एकदम पॉफेक्ट है और अभी मैं ले रही हूँ यह pro effects का 00 402 brush और इसको डाब करके पूरे अपने face पे लगा रहे हूं अब directly blender से भी लगा सकते हो उससे थोड़ा ज्यादा product लगता है तो इसलिए मैं ऐसे लगा रहे हूँ पहले brush से लगा रहे हूँ और फिर उसको मैं blend करूंगी blender से तो यह जो एसलाडर का foundation इसमें बहुत ही अच्छा yellow tone है तो क्यूंकि मेरी warm undertone skin है तो बहुत ही अच्छा दिखता है कुछ भी yellow undertone का अगर आप foundation यूज करोगे warm undertone पे तो इसम स्किन जैसे ही लगता है और gray भी नहीं होता है तो देखो जब हम लोग brush से blend करते है तो थोड़े थोड़े ऐसे lines form होते है तो उन सब को blend करने के लिए आपको end में blend तो फांडेशन ब्लेंड लगाएंगे तो concealer के लिए मैं यूज कर रही है टार्ट का शेप टेप concealer and shade medium तो मैं पहले अपने ही skin tone का concealer लगाऊंगे और उसके बाद आप लोग एक light concealer लगा सकते हो थोड़ा सा highlight करने के लिए features को फांडेशन बहुत light लगा हो जाता है थोड़ी देर के बाद वो gray दिखने लगता है और थोड़ी देर के बाद अपना makeup भी black हो जाता है बढ़ अगर अपने concealer से makeup किया मतलब foundation एक base अपनी skin tone का बना लिजिए और फिर उसके बाद आपको एक concealer अपनी skin tone का और फिर उसके makeup oxidization का भी problem चला जाएगा अब बहुत अच्छा दिखेगा बीज भी आपका कॉन्टोर के लिए मैं शोपारिल पैलेट में से यह वाला brown color जो है यह यूज कर रहे हो तो पहले मैं cream contour करूंगे और फिर उसके बाद हम लोग उसको powder से set करेंगे यह जो bone है उसके उपर ही आपको contour करना है और अभी मैं इसी palette में से जो light shade है थोड़ा यह वाला concealer ले दिए जहाँ पर मैंने पहले concealer लगा था उसके उपर लगा रहे ही थोड़ा सा highlighting के लिए अभी जो भी मुझे cream और liquid products लगाने थे वह मैंने सब कुछ लगा लिया अभी हम लोग powder से अच्छी से सेट कर लेंगे और फिर हम लोग next blush and all लगाने तो powder के लिए मैं हुडा beauty का banana powder यूज कर रहे हूँ जहाँ पर मैंने concealer लगा है ना वहाँ पर मैं loose powder लगाऊंगे और जहाँ पर मैंने concealer नहीं लगा है मतलब यहाँ पे and all तो वहाँ पर मैं एक compact powder लगाऊंगे बाद आपको powder लगाना है और यहाँ पर मैं सब nc35 लगा रहे हैं foundation यह मेरी स्किंदल से थोड़ा सा light है और यह इसके जो pigment से वह ज्यादा होते है गाईस तो इससे लिए यह और भी अच्छा finish देता है पर अगर आपके पास compact नहीं है तो आप लोग फूरे face इस पे भी loose powder लगाऊगे तो भी चलेगा और फिर यह pack spot लाएट ले रहे है और उसमें से जो light color है ना यहाँ ले रहे हूँ अब इसा powder setting हो गया है गाईस अभी हम लोग ब्लश लगाएंगे तो ब्लश के लिए मैं यह pink color और orange color जो है वो mix कर जो दोनो अब फिर थोड़ा सा इसमें से लिजिए अगर आपको बैट नहीं करना है ब्रश को तो भी गैस अभी हम लोग आईब्रो सेट करना है तो गैस अभी आईब्रो सेट हो गए है अभी हम लोग आई मेकप स्टाट करेंगे तो आई मेकप के लिए मैं थोड़ा से आई कंसिलर ले रहे हूँ और यह आईब्रो के नीचे का जो पार्ट है नहीं क्लीन कर रहे हूँ तो गैस यह आई प्राइमर लिया है मैंने पीलूई बेस शेड रूमर 2 और फिर तो गैस अभी मैंने आई बेस सेट कर लिया है अभी हम लोग क्या करेंगे पहले एक ब्राउन कलर से यह साइड कॉर्णर जो है ना उसको सेट कर लेंगे मैंने एक ठिक डिफाइन ब्रश लिया है फ्रवा संसेट आये हम लोग करेंगे आज तो इससे क्या होगा तो अगर मैं ऐसे मीचे तक ही लगाऊंगी कलर तो ये इतना नहीं दिखेगा तो इसलिए मैं थोड़ा सा उपर अपने क्रीज तक लगाया है ताकि मैं जब आखे खोलू तो भी अच्छे से दिखेगा है तो ऐसे आलमेंड शेप आय मेकप करना है मुझा आज क्योंकि वह बहुत ही अमेजिंग दिखता है आप लोग ऐसे ब्लेंडिंग ब्रश भी यूज़ कर सकते हो ऐसे ब्लेंडिंग ब्रश यूज़ करके भी अप लोग कलर को लगा सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं है बस आपको क्रीज तक लगाना है और फिर इसके बाद एक लाइट ब्राउन कलर ले तो यह मिशेली पलमा का पालेट यूज़ कीज़े जिसमें अच्छा ब्राउन कलर ह है और जिसके पिगमेंट अच्छे है ना गाईस ऐसे यूज़ कीज़ें ब्राउन लिया है लाइट ब्राउन और तो गाईस अब यह ब्राउन कलर सबसे पहले लगाया है उसके बाद हम लोग क्या करेंगे ब्राउन के बाद मैं लगा रही थोड़ा सा यह लाइट और कुछ भी नहीं करेंगे हम लोग तो मैं पहले थोड़ा डिफाइंड कलर लगा रही हूं थोड़ा उपर तक लगा रही हूं जाकता कि आखें खुली रहेगी ना तबी भी यह दिखे अच्छे से अब यही कलर से मैं थोड़ा सा इसको ब्लेंड कर लें अब थर्ड कलर जो ले रही हूं यह यलो कलर ले रही हूं तो उससे पहले मुझे यहां पर वाइट लगाना है गाई थोड़ा से वाइट कंसिलर ले रही हूं और पहले थोड़ा सा वाइट लगा रही हूं और मैं ए किसलिए थोड़ा से भी यहाँ पे कलर का यह लिप्स्टिक लगा रही हूं पहले अंदर अOOOOUS है अर यह कॉर्नर में थोड़ा सा वाइट भी लगा रही हूं है वाइट का भी इतना पिग्मिन दिखनी रहा था है तो मैंने येलो लिया है और जाहाँ पर मैंने लिप्स्टिक लगाया था थोड़ा सा यलो उसके उपपर यह मैं वापस थोड़ा सा ओरेंज भी लगा रहे हूँ कि और ओरेंज का भी पिग्मेंट इतना दिखनी रहा था गाईज तो अभी यलो का पिग्मेंट देखो मैंने थोड़ा लिप्स्टिक लगा उसके उपपर यलो आईशाड़ो लगा तो अच्छा दिख रहे है तो अभी इसे पैलेट में थोड़ा सा ओरेंज भी ले रही हूँ मैं तो ऐसे थोड़ा चुगार करना पड़ता है गाईज क्योंकि आईशाड़ो के पिग्मेंट जितने अमेजिंग रहते हैं यह जितना हमें चाहिए थोड़ा सा यह लगा रही हूँ मैं तो आप लोगों के पस जो भी है औरेंज कलर का आईलाइनर है लिप्स्टिक है कुछ भी आप थोड़ा सा लगा सकते हो फिर मैं यह औरेंज ले रही हूँ और यह यहाँ पर लगा रही हूँ अब मैं क्या कर रही है ब्रिक रेड ले रही हूँ और उसके बाजे में थोड़ा से भी ब्रिक रेड लगा रही हूँ और फिर corner में वापस से space wine ले रही हुँ थोड़ा क्योंकि ये brown भी इतना दिखने रहा है थोड़ा से space wine ले रही हुँ और यह पस blend करते-करते लगाना है अगर आपको ऐसे defined brush से नहीं लगाना है अब आप लोगव इसे round blending brush से भी लगा सकते हो पैक का जो 050 brush है guys वो भी बहुत अच्छा है बस ऐसे ही आपको लगाना है और फिर ये कारमेल कलर जो है यह मैं ले रही हूँ कि यहां पर है जब आपको ब्लेंड करें डार को इसे लाइट के उपर थोड़ा सा ब्लेंड कीजिए तो बहुत जल्दी से ब्लेंड हो जाता है तो अब आई-लाइनर लगाएंगे तो आई-लाइनर मैंने मीबिलिन का जेल आई-लाइनर लिया है तो आई जब आई-लाइनर इसे ऐलाँके ट्रांगल करके विड़ा लाइन अगया है मिजी सीन नीचे भी लगा रही है क्योंकि मेन लुक काज़्ल का ही होता है बेंगॉली लुक में इस इस नीचे खीचना है यहीं लेए हूँ इसको और ओपर भी लगा रही हो, हम लोगो थुड़ा सा इडै करेंगे तो यह ब्राउन लेरी हो और जो भी आपने क्रीस कलर्स लगाये हैं वही लेने आपको या तो ये डार्क ब्राउन भी ले सकते हो थोड़ा सा ब्लाक को हम लोग स्मच करेंगे अब थोड़ा सा ग्लिटर भी लगा हुआ मैं ये माक का गोल्ड ग्लिटर लगा रही हुँ जहाँ पर मैंने यलो लगाया ने उसके उपर लगाएंगे मैं ये आई बी कम्टेट करके आती हुआ किसाब तो गाईज अभी मैंने आई लाशिज लगा लिये है सब कुछ हो गया अभी हमने लिप्स्टिक लगाएंगे तो लिप्स्टिक के लिए मैं ये फैंटी ब्यूटी का अनसेंसर लिप्स्टिक लगा रही हूँ अगर थोड़ा सा बाहर आगया है तो आपको बस आपका कंसिलर लेना है मैं ये वाला कंसिलर ले रही हूँ ऐसा एक ब्रश लीजिए और फिर आपको बस आउट्लैन अच्छे से माक करना है तो गाइस अभी हम लोग वो बेंगॉली में जो टीका लगाते न वो करेंगे तो मेरे पस वाइट कलर का नहीं है लिक्विड तो मैंने अपना वाइट जेल आइलाइनर लिया है और मेरा ही जो रेड कलर का लिप्स्टिक है न वही थोड़ा वाइट एंड यहाँ पर यह व और फिर अभी हम लोग इससे ही अभी यहाँ पर ड्रॉ करेंगे जो चोटे चोटे लीव्स मैंने उसको गुलाए ड्रॉ करने के लिए तो नेल आट का ब्रश लिया है और एक रेड कलर का पहले बिंदी लगा है उसके अरां चोटे-चोटे लीव्स ड्रॉ कर रहे है और दे से ही पूरे आइब्रोस के अरांड ऐसे डिजाइन निकाला है और फिर उसके अंदर लीव्स के अंदर जो थोड़ा पहुत स्पेस है गाप है न उसमें मैंने रेड कलर का यह लगाया है लिप्स्टिक लिप्स्टिक लिए यह मैंने पना ज्वेलरी पहन लिया अलता लगाय तो अब देख सकते हो अगर आप अच्छा लगा मेरा आज का लुक तो प्लीज गैज लाइक शेर और सब्सक्राइब करना मेरी चैनल को और अगर आप में से कोई भी मेरे ओनलाइन क्लास जॉइन करना चाहता है जिसमें मैं सब कुछ बेसिक से लेकर एड़ांस सख सिखाती तो प्लीज प्रतिभासालियनbeauty27atgmail.com पे इमेल करना में मिलूंगे आप से नेक्स्ट वीक तिर दन बाई एंड टेक केर